Welcome crypto users, एक नए शानदार वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो ट्विटर पर कुसामा ने अनाउंसमेंट किया था, बिग Announcement वेरी इस वीक में, उससे बेसिकली क्या हम उम्मीद करें और क्या आश्चर्य यहाँ पर हो सकता है, क्योंकि एक होप यहाँ से क्रिएट हुई है और इसका इम्पैक्ट शिबा की प्राइस में इस मंथ एंड ऑफ दिसंबर में क्या फ़र्क पड़ेगा। देखिए, यहाँ पर हम प्राइस प्रेडिक्शन दिसंबर 2023 का भी निकालने वाले हैं, क्योंकि दिसंबर 2023 में जिस टाइप से चार्ट ने अपने आप को ऊपर नीचे करा है, लिक्विडिटी हाई लो हुई है, इससे यार एक यहाँ पर हमें एक संशय है कि यार जनवरी अपनी जगह है, लेकिन दिसंबर का प्राइस प्रेडिक्शन क्या हो सकता है। और इसका संदर्भ हम लूसी के द्वारा ट्वीट किए गए बिग Announcement कुसामा के आ, एक तरीके से हम दोनों को इंगेज करेंगे, जोड़ेंगे और उसके साथ एक प्राइस प्रेडिक्शन बनाएंगे। देखिए, यहाँ पर एक बार यहाँ पर हाई है, यहाँ पर हुआ है, इसके बाद एक बिग हाई यहाँ लगाया था और ये हाई अभी यहाँ चल रहा है। लो भी यार इसने काफ़ी हद तक लगाया है, लेकिन दिसंबर में यार एग्जैक्ट प्राइस प्रेडिक्शन बनाए तो लगभग अगर आज की कंडीशन में बाईस परसेंट के आसपास मार्केट लगभग ठीक ठाक है। आगे और इसके सुधरने की उम्मीद है, क्योंकि ये जो डाउनफॉल है ये खत्म हो जाएगा दस दिनों में, लगभग आज तेईस सॉरी यार उन्नीस तारीख है, तो दस दिनों में ये ख़त्म हो जाएगा, तो और अच्छी एक इंक्रीजमेंट यहाँ पर लगभग तीस परसेंट तक पहुँच जाएगा। लेकिन उम्मीद यहाँ पर दो चीज़ों से है। एक तो मार्केट अगर इस लेवल तक पहुँचता है जो कि एक बार हाई लगा के आया है, तो यहाँ पर तीस से भी ज़्यादा यानी कि लगभग चालीस से पैंतालीस परसेंट Shiba Inu दिसंबर मंथ में ऊपर जा सकता है। और एक लो यहाँ पर लगाया है इसने, अगर इसको तो छोड़ो, ये वाला लो हम मान लेते जो एक दो दिन पहले का है, अट्ठारह तारीख में है, तो ऐसे में ये अगर लो लगाता है तो यहाँ पर प्राइस प्रेडिक्शन क्या बनेगा और कितना लॉस हमें हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर आने पर आपका जो प्रॉफिट है लगभग पंद्रह परसेंट के आसपास बनेगा। तो ये सब चीज़ें हम जानने वाले हैं, तो पूरा वीडियो वॉच करना। चैनल पर पहली बार आए हैं, शिबा से रिलेटेड हर छोटी बड़ी अपडेट चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब अभी कर दीजिए और लाइक और शेयर इस वीडियो को अवश्य कर दीजिए। देखिए, यहाँ पर एक न्यूज के हवाले से हम बता रहे हैं, यहाँ पर expect from Shiba Inu end of the surprise क्या है, इसके आगे हम करेंगे, इसको आप चाहे तो पढ़ सकते हैं। काफ़ी अच्छी इंटरेस्टिंग यहाँ पर स्टोरी है कि देखिए Shiba Inu basically Satoshi Kusama का जो ट्वीट आया था उसके बाद से यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें एक तरीके से होप क्रिएट हुई है। तो सबसे पहले तो कुसामा शिबा सेना को ऊपर उठाने की यहाँ पर कहीं ना कहीं कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि बिग Announcement एक तरीके से उम्मीद बनाता है और उम्मीद बनाने का कुसामा का प्लान यही है कि कहीं ना कहीं एक उम्मीद बने, लोग ट्रेडिंग करने आए, क्योंकि यार बिग अनाउंसमेंट होगा तो ऑब्वियसली शिबा अचानक से 10-20% बढ़ जाएगा, तो लोग इन यहाँ पर एंट्री ले रहे हैं, बाइंग कर रहे हैं और ऐसे में एक तरीके से चार्ट को ऊपर ले जाने की एक स्ट्रेटजी कह सकते हैं हम। हालांकि यहाँ पर और चीज़ें हैं कि कुसामा ने अरबों शिबा टोकन को जलाने के लिए, बर्निंग के लिए यहाँ पर मीम टोकन को काफ़ी आगे तक इन्होंने सोचा है और बर्निंग एक प्रकार से बहुत तेज़ी से यहाँ पर हो रही है और यहाँ पर जो बर्निंग है क्रिप्टो करेंसी टोकन को प्रचलन से स्थायी रूप से हटा देती है, आपको भी पता है। तो ऐसे में मूल्य को बढ़ाने के लिए क्रिप्टो क्षेत्र में सबसे चर्चित एक टॉपिक बन चुका है बर्निंग। शिबा इसका सबसे ताज़ा और अच्छा उदाहरण है, क्योंकि बर्निंग से शिबा की प्राइस अभी नहीं बढ़े लेकिन भविष्य में ज़रूर बढ़ेगी। और जो बर्निंग है दो टाइप से आपको पता है, एक मैनुअली होती है, एक ऑटोमेटिकली होती है। मैनुअली में आपको रिवॉर्ड मिलते हैं, बदले में आप उसको बर्निंग वाले वॉलेट, अपने जितने भी शिबा टोकन उसको बर्निंग वाले वॉलेट में ट्रांसफ़र कर देते हैं। दूसरा ऑटोमेटिक होता है जिसमें जितने भी यहाँ पर जो शिबेरियम इनका लॉन्च हुआ है, इससे भी अभी बर्निंग आपको पता है गैस, जितने भी गैस फीस है वो बर्न होगी। तो ऐसे में जितने भी यहाँ पर ट्रांजेक्शन होंगे वो उतने ही शिबा टोकन बर्निंग की तरफ मूव करेंगे। तो ये भी एक अच्छी बर्निंग का यहाँ पर मैकेनिज्म कुसामा ने बनाया है। हालांकि यहाँ पर जो अटकलें लगाई जा रही है कि क्या हो सकता है सरप्राइज, उसके बेसिक बेसिस पे हम बात करें तो वेब थ्री में यहाँ पर शिबा कदम रख सकता है। ये ज़्यादा मुझे पॉसिबिलिटी बन रही है, मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया है। और उसके अलावा एक नई टेक्नोलॉजी हो सकता है एआई या फिर इस तरह अलग कुछ हटके ले आए, जो कि इसको कहीं ना कहीं असर इसकी प्राइस पर आपको देखने को मिलेगा। और अगर ऐसा होता है तो शिबा की जलने की दर और बढ़ेगी, यहाँ पर बिग अनाउंसमेंट के बाद और चीज़ें एक्टिव होगी और यहाँ पर जो है शिबा में जो पैसा है वो एक के बाद एक आएगा। अब यहाँ पर ये जो अनाउंसमेंट अभी किया गया है इसके दो तीन संदर्भ यहाँ पर निकल सकते हैं। देखिए, सबसे पहला तो यहाँ पर जो जिस टाइप से शिबेरियम यहाँ पर बढ़ रहा है वो एक कारण हो सकता है जिसके पीछे कुछ भी हो सकता है। और यहाँ पर अगर दिसंबर का प्राइस प्रेडिक्शन हम निकालें इस इन दो तीन चीज़ों की वजह से, तो यहाँ पर जो ये इन्होंने अनाउंसमेंट किया है उसकी वजह से एक होप क्रिएट हुई है, उम्मीद बढ़ी है और उम्मीद के अकॉर्डिंग यहाँ पर प्राइस ऑब्वियसली ऊपर जाएगी। इस चीज़ को मत देखिए कि ये डाउनफॉल यहाँ पर आया था, ये तो एक तरीके से बेसिकली यहाँ पर एक सपोर्ट ये बना रहा है, सपोर्ट बना रहा है, क्योंकि लोग क्या है शिबा में अब लिक्विडिटी अच्छी है ना, तो लोग इंट्राडे ट्रेडिंग भी कहीं ना कहीं करने लग चुके हैं, जो कि कुछ दिन होल्ड रखते हैं शॉर्ट टर्म के लिए और फिर सेल कर देते हैं, जो कि यार प्राइस को अप डाउन ज़्यादा करती है। अब यहाँ पर अगर आप देखें तो एक सपोर्ट ले रहा है, एक बार यहाँ लिया, एक बार यहाँ लिया, एक बार यहाँ लिया, तो ये एक सपोर्ट बन रहा है। अभी भी ऐसा ही लग रहा है प्राइस नीचे की तरफ जाएगी एक दो दिनों में, ठीक है, तो वहाँ से ऊपर की दिशा में जाएगी, लेकिन एंड ऑफ द दिसंबर।
एंड ऑफ द मंथ आपको एक अच्छा यहाँ पर सरप्राइज मिलेगा, क्योंकि जनवरी का कल का मैंने प्राइस प्रेडिक्शन बनाया था, उसमें जो मैंने चीज़ें नोटिस करी वो सभी पॉजिटिव चीज़ें थी, वो अच्छी चीज़ें थी। 10 से 12 पॉइंट्स के आधार पर मैंने बताया था शिबा का बढ़ने का। तो जनवरी जब इतना बढ़िया हो सकता है तो दिसंबर कहीं ना कहीं अच्छा जाएगा। और ये जो बिग अनाउंसमेंट है क्रिसमस के आसपास आएगा, 25 या 26 या 27 तारीख में, तो एंड ऑफ द मंथ काफ़ी यूज़फुल रहेगा, क्योंकि उस तारीख तक आप देखोगे शिबा में एक अच्छी बाइंग यहाँ पर होने को मिलेगी। तो अभी अगर आप सोच रहे हैं कि मैं सेलिंग कर दूं क्या दिसंबर मंथ का प्रॉफिट बुक करूं, तो कहीं ना कहीं मैं पर्सनल मेरा ओपिनियन है कि यार थोड़ा सा वेट करना ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि यहाँ से प्राइस ऊपर की दिशा में जाएगी। हालांकि एक दो दिन डाउन देखने को मिलेगा, क्योंकि इस सपोर्ट को अगर ये फिर से एक बार और यहाँ पर ब्रेक करने की कोशिश करता है, पॉइंट तक जाता है, तो ब्रेक डाउन नीचे को देखने को मिलेगा। लेकिन बिग अनाउंसमेंट एक ऐसी थ्योरी है जो कि दिसंबर में काफ़ी हद तक अच्छी काम करेगी, और यहाँ पर ये जो अनाउंसमेंट है सोच समझ के कुसामा ने किया है। तो ऐसे में आपको लगभग यहाँ पर अगर अभी का हिसाब से माने तो ये भी चले जाएगा, और यहाँ से मार्केट यहाँ से शुरू होगा 10 दिन का, है ना। तो ऐसे में यहाँ पर और ग्रोथ मिलेगी और 35 से 40% तक की ग्रोथ यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी मंथ ऑफ द एंड में, तो वो एक अच्छी चीज़ रहेगी। बस ये है कि यहाँ पर अभी एक दो दिन में डाउन थोड़ा सा जा सकता है, और जनवरी तक अगर आप लॉन्ग टर्म के हिसाब से रख रहे हैं तो जनवरी कहीं ना कहीं अच्छा रहेगा शिबा के लिए। वो मैंने 10 पॉइंट के ऊपर कल का वीडियो आपने नहीं देखा तो देख लेना, वो और अच्छा रहेगा। तो ये हो सकता है। और अगर आप सोचते हैं कि यार हो सके नहीं गया तो, तो नहीं गया तो आप ये मानो कि ये जो प्राइस है ना, ये तो आपको बेसिकली मिल ही जाएगी, क्योंकि यहाँ पर इस पॉइंट तक 3 बार मार्केट होके आया है। तो अगर इस प्राइस पर भी रहता है इस मंथ के एंड में, तो भी यार आपको काफ़ी हद तक 22% या 25% तक की ग्रोथ इस महीने की मिल जाएगी, क्योंकि ये भी यार यहाँ से मार्केट 10 दिन का जो डाउनफॉल था ये भी आगे जाके प्रॉफिट में बदलेगा, तो इसका असर और ज़्यादा आगे देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल ये चीज़ें हैं जो दिसंबर के लिए जो उम्मीद लगा के बैठे हैं ना, तो बिग अनाउंसमेंट ने आप लोगों के लिए भी कुछ ना कुछ अच्छी चीज़ें करी है, क्योंकि सब लोग बाइंग की तरफ आएंगे और कहीं ना कहीं जनवरी स्टार्टिंग में थोड़ी सेलिंग बढ़ेगी, क्योंकि ये जो सरप्राइज़ वाले लोग रहेंगे ये 27-28 से ही सेल करना चालू करेंगे, क्योंकि अगर अनाउंसमेंट अच्छा नहीं हुआ उम्मीद के अनुरूप तो ये सेलिंग करेंगे और फिर मार्केट थोड़ा डाउन जाएगा। तो 29-30 और लगभग 31 का महीना है ना, तो ये 2-3 दिन थोड़ा ख़राब यहाँ से हो सकते हैं। बस इंतज़ार है कि यार अच्छी चीज़ें निकले। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना नहीं किया है तो, और वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए पसंद आ रहे हैं तो, और प्रीवियस वीडियो उठा के देखिए, हमने जो सटीक बात बताई वही हुई है। तो ऐसे में आप लोगों का चैनल सब्सक्राइब करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नमस्कार।